नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study today with Biplab में। तो दोस्तों, आप लोगों का जो अर्धवार्षिक परीक्षा होने वाला है, Jharkhand Board अर्धवार्षिक परीक्षा यानी कि SA 1 exam होने वाला है, वो कल होने वाला है, यानी कि 1 अक्टूबर को आप लोगों का एग्जाम होने वाला है। तो आज की इस वीडियो में हम क्लास 9 के Hindi पेपर के लिए कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू टाइप के सवाल को देखेंगे। इसे आप एक मॉडल सेट भी कह सकते हो। इसके अंदर हम लोग चालीस चालीस मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू टाइप के सवाल को देखेंगे, ऑब्जेक्टिव सवाल देखेंगे। इससे पहले हम लोग SCIENCE का मॉडल सेट देख चुके, SCIENCE का एक सेट देख चुके हैं। SCIENCE के अंदर हम लोग 30 एमसीक्यू देखे हैं, ठीक है। SOCIAL SCIENCE में 40 ऑब्जेक्टिव देख चुके हैं। दोनों वीडियोस के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल का भी लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर आप लोग जुड़ जाइएगा। तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए और सभी दोस्तों में शेयर कीजिए। ये क्वेश्चन आपको डायरेक्ट एग्जाम पेपर में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है कि दो बैलों की कथा के पाठ के लेखक का नाम है जाकिर हुसैन, हजारी प्रसाद द्विवेदी, प्रेमचंद या महादेवी वर्मा। दो बैलों की कथा इस पाठ के लेखक है प्रेमचंद, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा, प्रेमचंद। नेक्स्ट सवाल है कि दो बैलों की कथा में दोनों बैलों का नाम क्या क्या है, ठीक है। दोनों बैलों का नाम है हीरा मोती, एक का नाम है हीरा और दूसरे का नाम है मोती। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा। नेक्स्ट सवाल है कि झूरी झूरी अपने बैलों को कहाँ पर बांधते थे या अपने मालिक के यहाँ बैल रात को कहाँ पर बांध बांधे जाते थे? चरनी पर, धरनी पर, विरनी पर या किरनी पर? तो सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर चरनी पर। नेक्स्ट जो सवाल है प्रश्न संख्या 4 कि दो बैलों की कथा किस प्रकार का पाठ है? तो यह एक कहानी है, ठीक है। ऑप्शन बी सही होगा, कहानी। गधे का छोटा भाई किसे कहा गया है? तो इस पाठ में गधे का छोटा भाई बैल को कहा गया है, ठीक है। ऑप्शन सी सही होगा, बैल। नेक्स्ट सवाल है कि किसको गधा कहा जाता है? बुद्धिमान को, मंद बुद्धि वाले को, मूर्ख को या चालाक को? तो सही उत्तर ऑप्शन सी होगा, मूर्ख को। नेक्स्ट सवाल है कि गया ने हीरा मोती के हीरा मोती को दोनों बार सूखा भूसा खाने के लिए क्यों दिया? क्योंकि वह हीरा मोती के व्यवहार से दुखी था, ठीक है। क्योंकि वह हीरा मोती के व्यवहार से दुखी था, इसलिए हीरा मोती को दोनों बार सूखा भूसा खाने के लिए दिया करता था, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है कि दढ़ियल व्यक्ति कौन था? दढ़ियल व्यक्ति कौन था? बैल को खरीदने वाला, ठीक है। ऑप्शन ए सही होगा, बैलों को खरीदने वाला। नेक्स्ट जो सवाल है यहाँ पर कि सुमति किस जाति का था? मंगोल, हिंदू, सिख या आर्य? तो सही उत्तर होगा मंगोल। नेक्स्ट सवाल है कुची कुची का अर्थ क्या है? कुची कुची का अर्थ है दया दया, ठीक है। कुची कुची का अर्थ है दया दया, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट सवाल है कि तिब्बत की महिलाएं किस बर्तन में चाय देती है? खटी, खोटी, खीटी या खेटी? तो खोटी जो है आपका सही होगा, खोटी।
नेक्स्ट सवाल है कि डांडा थोंगला क्या है? एक वस्त्र, एक स्थान, एक बर्तन या एक व्यक्ति का नाम। तो यह एक स्थान है, ठीक है, ऑप्शन बी सही होगा, एक स्थान। नेक्स्ट है कि सुमति ने कितनी टोकरी कंडे फूंक डाल थी, डाले थे? सुमति ने कितनी टोकरी कंडे फूंक डाले थे? एक, दो, तीन या चार? तो सही उत्तर दो हो जाएगा। सुमति ने कितनी बार चाय को गर्म किया था? सुमति ने चाय को तीन बार गर्म किया था, ठीक है, तीन बार यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। सामान ढोने वाले को क्या कहते हैं? सामान ढोने वाले को क्या कहते हैं? भरिया कहते हैं। क्या कहते हैं? भरिया। ऑप्शन बी सही होगा, भरिया, ठीक है। नेक्स्ट हमारा सवाल है कि सुमति आदमी मिलने का बहाना बनाकर, सुमति आदमी मिलने का बहाना बनाकर लेखक को किस बिहार की ओर चलने के लिए कहा? शेखर, शेखर, सेगर या सेघर? तो सेकर जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा, कर अकर, सेकर, ठीक है, ऑप्शन ए सही होगा। डाकुओं के लिए तिब्बत में सबसे अच्छी जगह कौन सी है? डांडे, तिंगरी, ल्हासा या संकोर? तो सही उत्तर हो जाएगा डांडे, डांडे, ठीक है। लेखक को सुमति ने चोर डकैत से बचने का कौन सा रास्ता सुझाया था? भीख मांगने का, लड़ाई करने का, भाग जाने का या हथियार रखने का? तो सही उत्तर होगा यहाँ पर भीख मांगने का जो है रास्ता सुझाया गया था। नेक्स्ट है कि तिब्बती लोग टोंडीदार बर्तन को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? तो खोटी, खोटी कहते हैं, खोटी, ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट है कि तिब्बत की औरतें चाय किसमें कूटती थी? चौड़ी, चौड़ी, चौंगी या चौंगी? तो सही, सही उत्तर यहाँ पर कौन सा होगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, चौंगी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है कि कबीर किस ब्रह्म के उपासक थे? निर्गुण, सगुण, साकार या वैष्णव? सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर निर्गुण। सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को कंप्लीट देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए और सभी दोस्तों में भी शेयर कीजिए, ठीक है। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको SOCIAL SCIENCE का वीडियो मिल जाएगा, SCIENCE का वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम में आप लोग जुड़ जाइएगा, ठीक है। वहाँ पर जो है एग्जाम से रिलेटेड जो भी अपडेट आता है वहाँ पर अपडेट दे दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है कि कबीर की रचनाओं का प्रामाणिक ग्रंथ कौन सा, कौन माना जाता है? विजक, शबद, रमैनी या साखी? तो बीजक जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा, बीजक।
नेक्स्ट है कि कबीर के अनुसार किसके द्वारा मुक्ति मिलती है? मन, धन, तन या तीर्थ स्थल? कबीर के अनुसार किसके द्वारा मुक्ति मिलती है? तो यहाँ पर ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा, मन हो जाएगा। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है कि मान सरोवर सुभर जल हंसा केली कराही में हंस प्रतीक है, मोती का या पक्षी का या भक्त हृदय का या जल का? तो यहाँ पर सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? मान सरोवर सुभर जल हंसा कोली कराही केली कराही में हंस प्रतीक है भक्त हृदय का, ठीक है, भक्त हृदय का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। कबीर विरोधी थे पाखंड के, कर्मकांड के, भेदभाव के या इनमें सभी के? तो कबीर जो है पाखंड के विरोधी थे, कर्मकांड के भी विरोधी थे और भेदभाव के भी विरोधी थे। तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, इनमें सभी के। कबीर के अनुसार मान सरोवर क्या है? कबीर के अनुसार मान सरोवर क्या है? मान सरोवर क्या है? मन या मानस, ठीक है, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट सवाल है कि कबीरा का क्या अर्थ है? कबीरा का अर्थ यहाँ पर हो जाएगा ज्ञानी, ठीक है, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है कि मानसरोवर में कौन विहार कर रहा है? मानसरोवर में कौन विहार कर रहा है? मछलियाँ, हंस, मगरमच्छ या मनुष्य? तो सही उत्तर ऑप्शन बी होगा हंस। नेक्स्ट हमारा सवाल है कि सोई संत सुजान में सुजान का क्या अर्थ है? सोई संत सुजान, सोई संत सुजान में सुजान का अर्थ क्या है? तो यहाँ पर चतुर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हमारा सवाल कि मनुष्य जो है ईश्वर को कहाँ नहीं ढूंढता है? मंदिर में, मस्जिद में, क्रियाकर्म में या खेल के मैदान में? तो यहाँ पर सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? खेल के मैदान में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। कबीर के अनुसार ईश्वर को कहाँ पाया जा सकता है? मंदिर में, सब श्वासों की श्वास में, वैरागी में या मस्जिद में? तो ऑप्शन बी सही होगा, सब श्वासों की श्वास में जो है ईश्वर को पाया जा सकता है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा सवाल है कि कबीर के दूसरे शब्द पद में किसके महत्व का वर्णन हुआ है? दूसरे पद में किसके महत्व का वर्णन हुआ है? आंधी के, वर्षा के, ज्ञान के या अज्ञान के? तो यहाँ पर ऑप्शन सी सही होगा, ज्ञान के। नेक्स्ट सवाल है कि मनुष्य किसको ढूंढता फिरता है? शांति, वैराग्य, ईश्वर या आत्मा? यहाँ पर ऑप्शन सी सही होगा, ईश्वर। नेक्स्ट सवाल, किसको सब श्वासों की श्वास में कहा गया है? मनुष्य को, असुर को, ईश्वर को या पशु को? तो यहाँ पर ईश्वर जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा। पैंतीस का, मोंको कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में, इनमें मैं किसके लिए प्रयोग हुआ है? कबीरदास के लिए, भगवान के लिए, अहंकार के लिए या मनुष्य के लिए? तो यहाँ पर जो मैं है, मैं तो तेरे पास मैं, तो ये भगवान के लिए जो है प्रयोग किया गया है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा सवाल है कि सुगंध शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? उपसर्ग, देखिए उपसर्ग क्या होता है, जो शब्दांश किसी शब्द से पूर्व लगकर उस शब्द का एक नया अर्थ बदल डालता है, ठीक है, उसे हम कहते हैं उपसर्ग। सुगंध, तो इसमें सु लगा हुआ है, सु उपसर्ग लगा हुआ है, गंध के साथ सु शब्दांश लगा हुआ है, सु, ठीक है, तो ये हमारा सही उत्तर हो जाएगा। किसी शब्द के पूर्व में लगता है, ठीक है, वही शब्दांश को हम कहेंगे उपसर्ग। अभिमान शब्द में मूल शब्द का मान है, कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है? मान जो है मूल शब्द है हमारा मान, तो मान, मान के पहले क्या लगा हुआ है? मान के पूर्व अभी लगा हुआ है, ठीक है, अभी, अभी और मान, ठीक है, मान हमारा मूल शब्द है जो कि अभी हमारा एक उपसर्ग है, तो मान यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा। अभी, अभी जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा अभी, ऑप्शन नंबर बी। सुपुत्र शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है सुपुत्र, तो यहाँ पर पुत्र जो है हमारा मूल शब्द होगा, ठीक है, और इसके पूर्व लगा हुआ है सु, सु एक जो है उपसर्ग है, सुपुत्र, ठीक है, तो सु जो है ये आपका उपसर्ग हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। नेक्स्ट शब्द है कि व्यावहारिक शब्द में कौन सा प्रत्यय है। देखिए यहाँ पर प्रत्यय का बात किया जा रहा है। प्रत्यय क्या होता है? प्रत्यय वे शब्दांश है जो किसी शब्द के अंत में लगकर उस शब्द का अर्थ बदल डालता है। तो व्यवहारिक शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो व्यवहार के साथ इक लगा हुआ है, ठीक है, व्यवहारिक यानी कि इक लास्ट में ऐड किया गया है, यहाँ पर इक लगा हुआ है, व्यवहारिक इक, व्यवहार जोड़ इक, तो इक यहाँ पर प्रत्यय है, शब्द के अंत में लगता है, ठीक है। आकर्षित शब्द में कौन सा प्रत्यय है? आकर्षित, आकर्षित, तो यहाँ पर इत लगा हुआ है, आकर्षित इत, इत लगा हुआ है यहाँ पर अंत में, तो इत जो है आपका एक उपसर्ग, एक प्रत्यय हो जाएगा, ठीक है। तो ये था Class 9 hindi पेपर के लिए कुछ वीवीआई ऑब्जेक्टिव का सॉल्यूशन। वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल में जुड़े रहने के लिए इस तरह के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।